हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का study sirji YouTube channel पर। दोस्तों जैसा कि मैं आपके लिए जो है S S C, railway, N T P C और जो है यूपी गवर्नमेंट के सारे एग्ज़ाम के जो है तैयारी कराता हूं। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरीके से मैं आज अपने वीडियो में लेके आया हूं दोस्तों भारतीय इतिहास की महान विभूतियों में से एक, जी हाँ दोस्तों, जिसको आप लोग जानते हैं बापू के नाम से या अपने राष्ट्रपिता के नाम से। नाम तो आप लोगों ने दोस्तों ज़रूर सुना होगा, या वो कहें कि हमारे दिल में इस तरीके से राज करते हैं कि उनको भुला पाना नामुमकिन है। वो महान विभूतियाँ आपको पता है, उनका नाम है दोस्तों मोहनदास करमचंद गांधी। जी हाँ दोस्तों, हम उनको जो है महात्मा गांधी के भी नाम से जानते हैं, जो हमारे देश के राष्ट्रपिता हैं। आइए उनके बचपन से या कहें उनके जन्म से लेके उन्होंने क्या क्या किया, जितने उनके जो है कार्यकाल या जितने वो अपने लाइफ टाइम में जो भी वर्क किए, जो भी मूवमेंट किए, उन सब की बात करता हूं दोस्तों। बात करने से पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आप तक नोटिफिकेशन, मैं कोई वीडियो बनाऊं इस तरीके से SSC से रिलेटेड या अदर एग्जाम से रिलेटेड, तो आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अगर पसंद आए तो आप अपने दोस्तों तो ज़रूर शेयर करिए। आइए दोस्तों मैं सीधे आपको लेकर चलता हूं इनके मूवमेंट के बारे में। दोस्तों जैसा कि दोस्तों जैसा कि मैं आपसे टॉपिक से बात करूं, कुछ चीज़ें और बता देना चाहता हूं। दोस्तों मैं इसका भाग दो लेके आया हूं। भाग एक जो है दोस्तों मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, आप मेरे इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप भाग दो में जुड़े हैं तो आप भाग एक देखिए, तब आप भाग तब आपको जो है भाग दो समझ में आएगा। जी हाँ दोस्तों, कुछ चीज़ें मैं आपके पार्ट वन में बना के बताया हूँ, पार्ट टू में। जी हाँ दोस्तों, इनके बारे में इतना जो है कहना एक पार्ट में नामुमकिन था, तो इस तरीके से मैंने दो पार्ट सेलेक्ट किया। आइए मैं आपको टॉपिक पर लेके चलता हूँ। दोस्तों मैं अपने पिछले वीडियो में बात कर चुका था आपसे दोस्तों मैं अपने पिछले वीडियो में बात कर चुका था उन्नीस सौ तीस से। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ तीस तक हम जो है उन्नीस सौ अठारह सौ उनहत्तर से, जी हाँ दोस्तों, बात करके हम उन्नीस सौ तीस तक आ गए थे, गांधी जी से रिलेटेड बातें किए थे। तो आइए हम उन्नीस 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 सौ तीस से आगे जो है लेके चलते हैं। दोस्तों आगे क्या होता है कि उन्नीस सौ तीस में जो है ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह आंदोलन हुआ। फिर उसके बाद उसमें होता क्या है दोस्तों, साबरमती से दांडी तक यात्रा का नेतृत्व सविनय अवज्ञा आंदोलन कर कहलाया। फिर उसके बाद हुआ क्या दोस्तों, उन्नीस सौ इकतीस में गांधी जी इरविन समझौता द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, ये पूछता है क्वेश्चन, उन्नीस सौ इकतीस में गांधी इरविन समझौता और द्वितीय गोलमेज परिषद के लिए इंग्लैंड की यात्रा की। वापसी में, जी हाँ दोस्तों, वापसी में महान दार्शनिक रोमा लो रोमा, जी हाँ दोस्तों, रोमा आपको पूरा दिखा देते हैं दोस्तों, रोमा रोला से भेंट की। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने रोमा रोला से। आगे दोस्तों आपको देख रहे होंगे, आपको उसके बाद जो है उन्नीस सौ सत्ताईस में आपको साइमन कमीशन, जी हाँ दोस्तों, साइमन कमीशन उन्नीस सौ सत्ताईस, आप ये चीज़ आपको लग रहा होगा बीच में से उन्नीस सौ इकतीस के बाद उन्नीस सौ सत्ताईस कैसे आ गया, तो आप जब इस चीज़ को देखेंगे पार्ट वन पार्ट टू को, तब हर चीज़ को समझ पाएंगे। तो यहाँ पे मैं जो सेलेक्ट किया हूँ, आप घबराने की बात नहीं, मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। आप मेरा वीडियो वन देखेंगे तो आप सारी बात को समझ जाएंगे। साइमन कमीशन उन्नीस सौ सत्ताईस, जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की समीक्षा के लिए इस आयोग का गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। आगे क्या होता है सर, उसके अध्यक्ष कौन थे? Sir John Simon. जी हाँ दोस्तों, उन्हीं के नाम पे वो साइमन कमीशन कहलाया। आगे क्या होता है कि उसका विरोध का कारण, विरोध क्यों किया गया, इस आयोग में एक एक भी भारतीय नहीं था। जी हाँ दोस्तों, ये पूछा जाता है साइमन कमीशन क्या था, तो आप सीधे सीधे कह देंगे कि ये इस इसमें जो पूछा जाएगा इसके ये बहिष्कार क्यों किया गया, तो इसका सबसे बड़ा मूल कारण यही था कि इसमें कोई इंडियन नागरिक नहीं था, इसलिए भारतीयों को लगता था कि इसकी रिपोर्ट में पक्षपात होगा और अंग्रेज़ों के हितों का ध्यान रखा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें सारे जो है अंग्रेज लोग ही कर्मचारी थे, तो इस तरीके से इसका बहिष्कार किया गया। बहिष्कार का निर्णय था कि कांग्रेस के मद्रास अधिवेशन उन्नीस सौ सत्ताईस में एम ए अंसारी की अध्यक्षता में, जी हाँ दोस्तों, भारत आगमन तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बम्बई तक या कहें भारत पहुंचा। आगे होता क्या है दोस्तों, आगे आइए मैं आपको और ऊपर लेके चलता हूँ, फिर आपको और अच्छे से देखेगा। साइमन कमीशन से जुड़े कुछ तथ्य। जब लाहौर लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हुए, जी हाँ दोस्तों, लाहौर लाठीचार्ज या कहें लाहौर अधिवेशन, तो इस तरीके से आपको ध्यान देना है। ये क्वेश्चन पूछेगा कि किस अधिवेशन में ला, जो है लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई, तो आपको बताना है। तो उन्होंने कुछ कहा क्या कि मेरे ऊपर लाठियों से किया गया एक वार अंग्रेज शासन की ताबूत की आखिरी कील साबित होगा, और वो वाकई में हुआ दोस्तों, वो आखिरी कील ही ताबीत जो है साबित हुई। जिस तरीके से उन पे क्रूरता दिखाया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा, लाठी मारी गई थी और वो काफ़ी बुजुर्ग हो गए थे, तो इस तरीके से अंग्रेज़ों का विरोध भी उतने ही कड़ाई से हुआ भी। होता है क्या दोस्तों, उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ उनतीस के बीच कमीशन दो बार भारत आया और मई उन्नीस सौ तीस में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिस पर लंदन में आयोजित गोल मेज सम्मेलन पर विचार होना था। दोस्तों आपको बता दें, लंदन इंग्लैंड, वहाँ से जो है वहाँ के राजा या वहाँ के प्रधानमंत्री यहाँ पे जो है शासन करते थे। पूरी तरीके की इंडियन गवर्नमेंट की सत्ता या कहें कि ब्रिटिश के हाथ में थी, तो पूरा ब्रिटिश इंडिया था उस समय। वहाँ से जो आते थे, जो वायसराय बन के, वही यहाँ पे शासन करते थे। वहाँ से जो चीज़ फॉलो होती है या वहाँ से जो चीज़ बनाई जाती थी, जो नियम कानून, वही भारत पे लागू होते थे। तो एक तरीके से आधिपत्य कर लिए थे हमारे ऊपर और हमारे ऊपर वो क्रूरता दिखाते थे। आगे क्या हुआ दोस्तों, साइमन कमीशन की प्रमुख सिफारिशें, वो सिफारिशें क्या थी उसको देखते हैं। प्रांतों में दोबारा शासन समाप्त करके प्रांतों में उत्तरदायी शासन स्थापित किए जाएं। सेकंड पॉइंट था केंद्रीय शासन। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय शासन में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाए। भारत के लिए संघीय शासन की स्थापना की जाए। उच्च न्यायालय को भारतीय सरकार के अधीन, जी हाँ दोस्तों, उच्च न्यायालय की बात उन्होंने कहा कि भारतीय शासन के अधीन इसको रखा जाएगा। फिर अल्पसंख्यकों के हितों के लिए गवर्नर व गवर्नर जनरल की विशेष शक्तियाँ होंगी। फिर आगे क्या होगा दोस्तों, प्रांतीय विधान मंडलों, जी हाँ दोस्तों, प्रांतीय विधान मंडलों के सदस्यों की संख्या में वृद्धि कर दी जाएगी। आगे संघ की स्थापना से पहले भारत में एक बृहत्तर, जी हाँ दोस्तों, भारतीय परिषद की स्थापना की जाए। फिर आगे वर्मा को ब्रिटिश भारत से अलग किया। जैसा कि आपको पता है जब देश आज़ाद नहीं हुआ था तो उस समय म्यांमार जो है वर्मा, उस समय वर्मा बोला जाता था, आज म्यांमार उसका नाम है, तो उसको भारत से अलग कर दिया। वहाँ तक भारत की सीमा थी। आप सोच सकते हैं कि भारत कितना विशालकाय कंट्री था, इसको अलग अलग जो है अलग अलग किया गया। वर्मा को अलग किया गया, फिर पाकिस्तान को अलग किया गया, फिर बाद में चल के बांग्लादेश को अलग किया गया। तो इस तरीके से भारत का काफ़ी विभाजन हुआ आगे चल के। होता क्या है दोस्तों, अगला पॉइंट, भारतीय अखिल भारतीय संघ के विचारों को ना माना जाए। आगे फिर प्रत्येक दस वर्ष पश्चात भारत की संवैधानिक प्रगति की जांच को समाप्त कर दिया जाए तथा ऐसा नवीन लचीला संविधान बनाया जाए जो स्वतः विकसित होता रहे। तो लचीला शब्द जो आया वो कहने का मतलब अंग्रेज़ों की देन है। तो इस तरीके से भारत आज तक अगर देखा जाए तो अपने कानून में, अपने संविधान में लचीलापन दिखता है। किसी भी केस को लेके, किसी भी मुकदमे को लेके जल्दी सुनवाई नहीं होती, दस दस साल आदमी गुजर जाते हैं, मुकदमा चलता रहता है। तो इस तरीके से आपको बहुत सारे मूवी में भी दिखाया गया है कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, कितनी तारीख मिलेगी भाई, इंसान तो नहीं रहेगा तो तारीख लेके क्या करेगा। तो मिला जुला के आप समझ सकते होंगे कि हमारा कानून कितना लचीला। फिर आगे बात करें दोस्तों, नेहरू रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस, साइमन कमीशन की नियुक्ति के विरोध में दिल्ली में बारह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को एक सर्वदलीय सम्मेलन हुआ जिसमें उनतीस संगठनों के प्रतिनिधित्व ने भाग लिया। जी हाँ दोस्तों, वो नेहरू रिपोर्ट कहलाया। नेहरू ने अपने तरीके से उस रिपोर्ट को बनाया था, उसमें उनतीस संगठनों के प्रतिनिधित्व ने भाग लिया। नेहरू का ये रिपोर्ट काफ़ी अच्छा लोगों ने माना, भारत की हित की बात नेहरू जी ने किया था, जो कि उन्नीस सौ अट्ठाईस में लेके आए। तो पूछा जाएगा नेहरू रिपोर्ट कब जारी किया गया, तो आप सीधे सीधे बताएंगे उन्नीस सौ अट्ठाईस को, बारह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को। आगे क्या होता है दोस्तों, लॉर्ड दोस्तों लॉर्ड बर्कनहेड भारत सचिव, जी हाँ दोस्तों उस समय भारत का सचिव थे, ने राष्ट्र नेतृत्व को एक ऐसा संविधान बनाने की चुनौती थी जिसे सभी स्वीकार करें। होता हुआ क्या दोस्तों, आगे नेहरू जी ने जब अंग्रेजों पर प्रेशर हुआ, दबाव बना, तो अंग्रेज तो इस बात को, इंडियन के कुछ बात को वो लोग मानने लगे, जो बड़े बड़े नेता थे या कहें जो हमारे देश की आज़ादी की अगुवाई के लिए आगे बढ़े थे। तो नेहरू जी ने एक रिपोर्ट लाई, उस तरीके से उन्होंने इंडियन को भी गौर इंडियन को भी रखा कि आप ये रिपोर्ट या कहें ये कानून बना के लाएं तो हमारे लोग के लिए ज़्यादा हित की बात होगी। तो उसको अंग्रेज़ों ने माना। तो लॉर्ड बर्कनहेड उस समय सचिव था, उसने कहा कि एक ऐसा हम संविधान बनाएंगे जिसमें कहने का मतलब इंडियन या कहें यहाँ के भारत के लोगों की भी, भारत के लोगों को भी ध्यान में रख के बनाया जाए, उसमें उन लोग की नियुक्ति की जाए, चाहे वो कोई कर्मचारी का फील्ड हो, चाहे वो सिपाही का फील्ड हो, चाहे वो किसी भी हेड की बात हो, अदालत की फील्ड हो, तो सब जगह उनको भी रखा जाए। उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास अधिवेशन में यह तय किया गया कि अन्य राजनीतिक दलों की संविधान का मसौदा बनाया जाए। जी हाँ दोस्तों, अन्य राजनीतिक दलों की संविधान का मसौदा बनाया जाए, कुछ और जो भी लोग थे उनके भी मत को जान करके एक संविधान को तैयार किया जाए, ताना बाना बुना जाए, क्या कैसे संविधान को बनाया जाए। तो संविधान के, भारत की संविधान की नींव कहीं ना कहीं यहीं से पड़ चुकी थी और धीरे धीरे वो संविधान भारत के हित की बात करने लगा था, या कहें कि संविधान की बात जो थी वो इतिहास में या कहें कि आज़ादी को लेकर पनप चुकी थी। तो आगे क्या हुआ, उन्नीस मई उन्नीस सौ अट्ठाईस को डॉक्टर अंसारी की अध्यक्षता में बम्बई में सर्वदलीय सम्मेलन हुआ। इसमें मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक सीमा गठित की गई जिसे संविधान का मसौदा तैयार करने में, दोस्तों अब मैं आपको और ऊपर लेके चलता हूँ, तैयार करने में या करने का कार्य सौंपा गया। जी हाँ दोस्तों, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक सीमा गठित की गई जिसे संविधान का मसौदा तैयार करने का कार्य सौंपा गया। एक टीम टीम बनाई गई जिसमें मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता थी और उस अध्यक्षता में कानून को जो है संविधान को बनाने का एक ताना बाना बुना गया, मसौदा बनाया गया, एक डायग्राम बनाया गया, एक जो है कार्यशीट बनाई गई। तो इस तरीके से कैसे संविधान को बनाना है, तो यहाँ से एक न्यू मिली नेहरू रिपोर्ट की हेल्प से, बहुत कारगर हुआ आगे चल के नेहरू रिपोर्ट जो है कानून के संविधान बनाने में। नेहरू समिति ने अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस को अपनी रिपोर्ट सौंपी। इसे लखनऊ में आयोजित सभा में स्वीकार किया गया। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है अधिकतर एग्जामों में। नेहरू समिति अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस को अपनी रिपोर्ट सौंपी, इसे लखनऊ में आयोजित सभा में स्वीकार। कहाँ पे? लखनऊ में। आगे अगर बात करें दोस्तों नेहरू रिपोर्ट की महत्वपूर्ण सिफारिशें क्या थी उसको देखते हैं। क्या उन्होंने सिफारिश की थी, वो देश की हित की क्या बातें की थी अपनी रिपोर्ट में, वो देखते हैं। देश के नए संविधान का स्वतंत्र उपनिवेश पर आधारित होने की मान्यता पहला। दूसरा, विवेक, व्यवसाय तथा धर्म की स्वतंत्र व्यवस्था। तीसरा, भारत के भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिया जाए। चौथा, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को समाप्त किया जाए। चौथा, पांचवा दोस्तों, संयुक्त निर्वाचन प्रणाली अपनाई जाए। नेक्स्ट, भारत में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की जाए। आगे दोस्तों अगर बात करें तो संघ संघ लोक सेवा आयोजित की स्थापना की जाए। भाषाई आधार पर प्रांतों का गठन हो। भारत में धर्मनिरपेक्ष, जी हाँ दोस्तों, सेकुलरिज्म राज्य होगा, किंतु अल्पसंख्यकों के धार्मिक एवं सांस्कृतिक हितों का पूर्ण संरक्षण होगा। ये बात आप यहाँ से देख सकते हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। आगे क्या हुआ, केंद्र एवं प्रांत में संघीय आधार पर शक्ति विभाजन। आगे युवा सार्वभौम मताधिकार, जी हाँ दोस्तों, युवा को भी देश की जो है देश के निर्माण के लिए युवा की राय जानना, उनका मतिधार मताधिकार या कहें उनका वोट लेना, फिर उनकी राय जानना कौन सा अच्छा है इंसान, कौन सा बुरा है, किसको वो पसंद करते हैं, तो उनका मताधिकार की वजह से एक कहें कि जनतंत्र आया। तो उस तरीके से उनका जो है युवा लोग का भी उन्होंने ध्यान रखा। आगे क्या हुआ दोस्तों, दांडी मार्च नमक सत्याग्रह आ गया उन्नीस सौ उनतीस। जी हाँ दोस्तों, नमक कर, जैसा कि दांडी मार्च आपको पता है अंग्रेजों ने नमक पे कर लगा दिया, तो गांधी जी ने इस चीज़ को ब्रेक करने के लिए नमक कानून तोड़ा, फिर उन्होंने दांडी मार्च किया जाके, फिर जो है जो है दोस्तों दांडी यात्रा करके जो है नमक कानून को तोड़ा था। दोस्तों अगर मैं बात करूं दांडी यात्रा क्या है, आगे मैं उसकी बात करता हूं। यहाँ पे आप दोस्तों देख रहे होंगे कि ये सीधे सीधे लिखा है, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का झंडा फहराया गया। उसके बाद क्या हुआ, गांधी द्वारा उद्घोषणा हुई कि शैतान ब्रिटिश शासन के समक्ष समर्पण ईश्वर तथा मानव के विरुद्ध अपराध है, गांधी के ये शब्द थे। दोस्तों ये अधिकतर आई ए एस के एग्जाम में पूछा जाता है। फिर आगे क्या हुआ, इस घोषणा के साथ ही छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस या कहें गणतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस बाद में दोस्तों स्वतंत्र हम लोग उस समय हो गए थे, लेकिन आज़ादी पूरी तरीके से नहीं मिली थी। एक तरीके से कहें तो हम अपने कौम को एक तरीके से कोई भी जो है निर्णय को हम एक साथ ले सकते थे, ये आज़ादी मिल गई थी। तो बाद में हमें जब पूर्ण रूप से आज़ादी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली तो हम इस इस डेट को छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने लगे। ये था इंडिपेंडेंस डे, ये रिपब्लिक डे था, सॉरी दोस्तों ये रिपब्लिक डे था। और बाद में हम जो हमको लो, हम लोग को जाके स्वतंत्रता मिली इंडिपेंडेंस डे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो इस तरीके से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से हम रिपब्लिक डे जो है सेलिब्रेट करने लगे थे। आगे क्या हुआ दोस्तों, दांडी यात्रा क्या थी उसके बारे में डिटेल में बताता हूँ। गांधी जी ने बारह मार्च उन्नीस सौ तीस, जी हाँ दोस्तों ये परफेक्ट डेट पूछता है, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से अठहत्तर अनुयायियों के साथ, अठहत्तर लोग उनके साथ थे जो उनको गांधी जी को फॉलो करते थे, के साथ चौबीस दिनों की पद यात्रा की। जी हाँ दोस्तों, इतना बड़ा त्याग शायद आज कोई नहीं कर सकता। चौबीस दिनों की जो है यात्रा, पद यात्रा की। पाँच अप्रैल को डांडी पहुंचकर छह अप्रैल को नमक का कानून तोड़ा। जी हाँ दोस्तों, वहाँ पे पहुँचे वो और कितना डिस्टेंस चेस किए थे आप यहाँ से देख सकते हैं। तीन सौ पचासी से तीन सौ नब्बे किलोमीटर वो जो है चल के यहाँ डांडी पहुँचे और वहाँ पे उन्होंने नमक बनाया और उस नमक कानून पे जो कर लगा था उसको तोड़ा। तो कहने का मतलब वो डांडी पहुँचे और वहाँ पे उन्होंने नमक बनाया। सुभाष चंद्र बोस ने इसकी तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च व मुसोलिनी के रोम मार्च से की। सुभाष चंद्र बोस गांधी जी के काफ़ी करीबी थे। वो उन्हों उन्होंने गांधी जी से कई बार कहा कि अंग्रेज़ों के विरुद्ध हम ऐसे लड़ाई नहीं लड़ सकते, आप जिस तरीके का रवैया अपना रहे हैं ये रवैया काफ़ी लंबा जाएगा। लेकिन गांधी जी की गांधी जी उनकी बात मानने को तैयार नहीं थे। हुआ क्या दोस्तों, गांधी जी उनकी बात नहीं माने, वो जो है समझ गए कि इस तरीके से हम जो है अंग्रेज़ों को भारत से खदेड़ नहीं सकते, भारत से निकाल नहीं सकते। वो चले गए जापान या कहें कि अदर कंट्री पे चले गए, ऐसे अपना जो है चाइना होते हुए सीधा निकल गए जापान। वहाँ गए, उन्होंने जापान गवर्नमेंट से कॉम बनाया। वहाँ पे कहने का मतलब जो प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सेना गई थी अंग्रेज़ों के विरुद्ध, वो जो वहाँ पे गुलाम करके रखे गए थे उनको जो है छुड़वा के उनकी एक सेना बनाई। फिर वहाँ के लोगों को जो है अपने जो है इसमें आज़ाद हिंद फॉरवर्ड ब्लॉक में जो है शामिल किया। तो इस तरीके के उन्होंने एक जो है अपना आज़ाद हिंद फौज की जो है स्थापना की। तो उसमें उन्होंने सबको शामिल किया और आगे चल के वो भारत पे चढ़ाई की। और उनका कई जो है नारा भी था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, और जो है दिल्ली अब दूर नहीं। तो इस तरीके के सुभाष चंद्र बोस अथक प्रयास किए थे भारत की आज़ादी के लिए। दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ धरसना में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व। जी हाँ दोस्तों, धरसना धरसना में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व सरोजनी नायडू, इमाम साहब, मणिलाल गांधी जी के बेटे ने किया। मणिलाल जो उनके जो है बेटे थे, कौन से नंबर के थे मैं आपको एक बार फिर से उनके चार चार पुत्र थे। जी हाँ दोस्तों, आप पहला जानते हैं कि पहले पुत्र थे हरिलाल, दूसरे थे मणिलाल। तो मणिलाल की बात हुआ, दूसरे पुत्र, फिर रामदास, फिर देवदास। जी हाँ दोस्तों, आइए मैं फिर से अपने उसी टॉपिक पे चलता हूँ। दोस्तों जैसा कि गांधी जी के दूसरे नंबर के बेटे थे मणिलाल। जी हाँ दोस्तों, मणिलाल। और जो है इसमें तीन लोग थे, सरोजनी नायडू, इमाम साहब और मणिलाल गांधी जी के बेटे थे। इन्होंने धरसना में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया। आगे होता क्या है, उत्तर पूर्व में इस आंदोलन का नेतृत्व तेरह वर्षीय नागा महिला ने किया। जवाहरलाल नेहरू ने इसे रानी की उपाधि दी। जी हाँ दोस्तों, उत्तर पूर्व में एक नागा महिला थी जो तेरह वर्षीय थी। तो कहने का मतलब बूढ़े, बच्चे, नौजवान सब इसमें शामिल थे आज़ादी को पाने के लिए। एक आग सी लग चुकी थी हमारे भारतीयों में, हमारे लोगों में कि अब हमें आज़ादी चाहिए, हमें अब और जुल्म नहीं सहना है, अब अंग्रेज़ों का अत्याचार बहुत हुआ। तो इस तरीके से सब कहीं ना कहीं जो है जुड़ चुके थे। आगे हुआ क्या दोस्तों, इन्हें नागालैंड की जॉन ऑफ आर्क भी कहा जाता है। इस तेरह वर्षीय महिला को जॉन ऑफ आर्क के नाम से जाना जाता है। तो नागा महिला थी तो इसको जॉन ऑफ आर्क नाम से जाना जाता है। आगे हुआ क्या दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन। फिर गांधी जी ने एक नेहरू रिपोर्ट के बाद कहा कि हम सविनय मतलब सपूर्वक आपसे हम जो है एक आंदोलन किया कि आप जो है सही सलामत हमारे देश को छोड़ दीजिए। तो उसमें सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात हुई। तो हुआ क्या दोस्तों, शुरुआत में शुरुआत उसकी हुई छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को। ब्रिटिश जिस दिन उन्होंने नमक कानून तोड़ा उसी दिन पे उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर दी, मुहिम रख दी। ब्रिटिश साम्राज्यवाद के विरुद्ध भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एवं मुख्य रूप से गांधी जी के नेतृत्व में चलाया गया। कारण क्या था, यंग इंडिया समाचार पत्रिका के जो है गांधी संपादक थे, में लेख द्वारा ब्रिटिश सरकार से ग्यारह सूत्री अंतिम मांग पत्र, जी हाँ दोस्तों, ग्यारह सूत्री अंतिम मांग पत्र जिसमें पूर्ण स्वतंत्रता की मांग शामिल नहीं थी, प्रस्तुत किया गया। तो इस तरीके से गांधी जी बौखला गए कि हमारी आज़ादी को इसमें शामिल नहीं किया गया था। गांधी जी द्वारा इकतालीस दिनों तक सरकार की प्रतिक्रिया का इंतजार किया गया, सरकार ने मांगे नहीं मानी। जी हाँ दोस्तों, तब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस दांडी मार्च यात्रा से। जी हाँ दोस्तों, सीधे ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है आपसे कि दांडी यात्रा के जस्ट बाद किस आंदोलन का शुरुआत हुआ, तो आप सीधे सीधे कहेंगे कि सीधे सीधे कहेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस से दांडी मार्च मार्च के बाद जो है शुरुआत हुआ।
अंतिम मांग पत्र, जी हाँ, ग्यारह सूत्री अंतिम मांग पत्र की बातें क्या थी मैं आपको एक बार फिर से दिखा दे रहा हूँ। पहला पॉइंट है भूमि कर में पचास परसेंट की कमी। जी हाँ दोस्तों, अंग्रेजों के विरुद्ध एक ग्यारह सूत्री मांग पत्र रखी गई जिसमें पहला पॉइंट रहा कि भूमि कर में पचास परसेंट की कमी। दूसरा पॉइंट रहा नमक कर तथा सरकार द्वारा नमक पर एकाधिकार की समाप्ति। सरकार जिस नमक पर अपना एकाधिकार जमाए हुए थी उस पर भी कर लगा दी थी, तो उस पर समाप्ति की बात दूसरे पॉइंट पे थी। तीसरा पॉइंट तटीय संचार पर भारतीयों के लिए आरक्षण। जी हाँ दोस्तों, तीसरा ही पॉइंट है जो प्रकृति के नेचर की बात किया है, तटीय संचार पर भारतीयों के लिए आरक्षण। चौथा पॉइंट रुपया स्टर्लिंग विनिमय अनुपात को कम करना। पांचवा देसी कपड़ा उद्योगों को संरक्षण देना। छठा पॉइंट है सैनिक खर्च पर पचास परसेंट की कमी। जो तरीके सैनिक पूरी तरीके से यहाँ अय्याशी करते थे और ज़्यादातर सैनिक जो है इसमें अंग्रेज ही थे, अंग्रेजी लोग ही थे जो सैनिक बने हुए थे। भारतीय लोग को रखा जाता था एज गुलाम, एज कहें तो इनको जो है खुफिया के तौर पे रखा जाता था, अगर राजा क्या कर रहे हैं अंग्रेज़ों को सूचना दे, तो इस तरीके से इनको खुशामदी के लिए रखा गया था। सातवां पॉइंट है सिविल प्रशासन पर पचास परसेंट खर्च में छूट। जी हाँ, जो सिविल प्रशासन की शुरुआत मानते हैं उन्होंने किया, लेकिन उस पर बहुत वो पैसा खर्च करते थे। मादक द्रव्यों पर पूर्णतः रोक। मादक पदार्थ इंडियन खाने को नहीं मिलता था तो मदिरा क्या पियेंगे, तो पूरी तरीके से हमारी मांग पत्र में था कि हमें मादक पदार्थों पर पूर्णतः रोक लगाई जाए। आगे दोस्तों क्या होता है दिखाते हैं। आगे दोस्तों देख रहे होंगे नौवां पॉइंट है आपका सभी राजनैतिक कैदियों की रिहाई। जी हाँ दोस्तों, सभी राजनैतिक राजनैतिक कैदियों की रिहाई, जिसमें सब जो भी आवाज़ उठाता था उसको जो है वो लोग पकड़ के बंद कर देते थे जबरी। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि आवाज़ उठने, अगर आवाज़ उठी तो हमारे विरुद्ध सारे कौम खड़े हो जाएंगे, तो वो एक को पकड़ के तुरंत दो को पकड़ के बंद कर देते थे जेल में, और ज़रूरत पड़ने पर उनको फांसी दे देते थे। तो कहने का मतलब क्रूरता का एक चरम सीमा पे वो वो जी रहे थे या हमारे साथ इस तरीके की अभद्रता कर रहे थे। सी I D में परिवर्तन। आगे क्या हुआ, ग्यारहवां आर्म एक्ट में परिवर्तन। जी हाँ दोस्तों, आर्म्स एक्ट में परिवर्तन, जिससे नागरिक अपनी सुरक्षा के लिए हथियार रख सके। जी आर्म एक्ट था वो खुद रखते थे बट इंडियन लोग को नहीं रखने देते थे। तो इस बात को जो है आर्म एक्ट में परिवर्तन, जिससे नागरिक अपनी नागरिक में हम भी आते थे तो सुरक्षा के लिए हथियार रख सके, क्या पता कि हमको वो कब गोली मार दें। तो इस तरीके से ये मांग हुई कि हम भी हथियार रखेंगे तो हम उनका मुकाबला कर सकते हैं, वो हमें मारेंगे तो हम भी मार सकते हैं। तो इस तरीके से ये ग्यारह मांग सूत्र, अंतिम मांग सूची पत्र जो है पत्र को जो है उनके विरुद्ध रखा गया, उनके समक्ष रखा गया। प्रथम दो मांगे किसानों की मांगे थी, इसमें आपको शुरू में आप देख ही रहे थे। संख्या तीन से पाँच तक जो थी बुजुर्गा प्रकृति की मांगे थी, वो अपना प्रकृति क्या था उसमें जो है तटीय संचार संरक्षण में छूट देना था। तो इस तरीके से फिर आगे क्या है, जबकि अंतिम छह मांग मांगे भारत की आम जनता के द्वारा की गई थी। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरीके से जो भी ग्यारह सूत्री मांग पत्र था इसमें भारत की जनता, भारत के लोगों को ध्यान में रख के किया गया था, और कहें तो प्रकृति भी थी इसमें और किसान भी इसमें शामिल थे। तो कहने का मतलब पूरी तरीके से ये एक जो है भारत के पक्ष में जो है ग्यारह मांग सूची मांग सूची पत्र जो था उसमें जो है क्या भारत के लोगों की बात कही गई थी। दोस्तों इसके बाद बात करें हम सविनय अवज्ञा आंदोलन के उद्देश्य। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात कर लेते हैं। कुछ विशिष्ट प्रकार के गैर कानूनी कार्य सामूहिक रूप से करके ब्रिटिश सरकार को झुका देना, ये हमारा उद्देश्य था कि हम आसानी से या कहें कि एक सामूहिक रूप से मिलजुल के एक ऐसा उद्देश्य बनाए या एक ऐसा कौम बनाए जो हम अपनी बात को अगर रखें तो ब्रिटिश सरकार उसको मानने पे मजबूर हो जाए। तो ये बात सविनय अवज्ञा आंदोलन के उद्देश्य के जरिए निकल के आई। प्रभाव उसका क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार ने आंदोलन को दबाने के लिए सख्त कदम उठाए और गांधी जी समेत अनेक नेताओं को जेल में डाल दिया। उन्हें पता था कि ये जो इंसान है ये हमको ऐसे नहीं जीने देगा। जी हाँ दोस्तों, ये हमारे नाक में दम कर दिया था। तो उन्होंने गांधी जी को ही टारगेट करके अब जो है गांधी जी को सीधे सीधे जेल में डाल दिया। आगे क्या होता है दोस्तों, उस जब जेल में उनको डाला गया तो फिर से उन्होंने समझौता हुआ, गांधी इरविन समझौता। उस समय जो वायसराय था या कहें कि जनरल डायर जनरल था, तो उस समय जनरल जो है इरविन था, बाद में उसको वायसराय के नाम से बुलाने लगे लोग या वहाँ से बदलाव कर दिया गया। तो जो जो भी वहाँ से जनरल आते उन्हें वायसराय के रूप में। तो उस समय जो था इरविन था और गांधी जी के साथ दोनों का जो है एक समझौता हुआ, जिसको जिसको गांधी इरविन समझौता कहते हैं। तो वो समझौता क्या हुआ उसकी बात में देखेंगे आगे। आगे देख रहे हैं, ये लिखा है ब्रिटिश राजनीतिक कांग्रेस व गांधी जी का साथ चाहते थे। जी हाँ दोस्तों, ब्रिटिश राजनीतिज्ञ कांग्रेस व गांधी जी का साथ चाहते थे। लगातार प्रयासों के बाद कांग्रेस तथा सरकार तथा कांग्रेस के बीच समझौता हुआ। इसके परिणाम स्वरूप गांधी जी तथा गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन, जी हाँ दोस्तों अभी मैं बात किया था तो गवर्नर जनरल की, तो वो देखिए आप गवर्नर जनरल की बात किया था आपसे कि जनरल लॉर्ड इरविन था, तो यहाँ पे आप देख भी रहे होंगे, द्वारा मार्च उन्नीस सौ इकतीस में एक समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए गए जिसे गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्च उन्नीस सौ इकतीस में एक समझौता हुआ और वो समझौता क्या कहलाया, गांधी इरविन समझौता। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। गांधी इरविन समझौता बारह मार्च, या बारह मार्च नहीं दोस्तों, उन, उन मार्च उन्नीस सौ इकतीस को जो है हुआ था। आगे मैं बात करूं इसकी तो गांधी गांधी इरविन समझौते का उद्देश्य क्या था। जी हाँ दोस्तों, गांधी और इरविन के समझौते का उद्देश्य क्या था आप, आप यहाँ से देख रहे हैं। इसके तहत कांग्रेस की, जी हाँ दोस्तों, इस, इसके तहत कांग्रेस की ओर से द्वितीय गोल मेज सम्मेलन में भाग लेने, सविनय अवज्ञा आंदोलन बंद करने एवं पुलिस जाति पर जांच के लिए दबाव नहीं देने की बात मान ली गई। तो इस पे जो है ये समझौता हुआ, ये बातें उसमें जाके निकल के आई। आगे क्या होता है, सरकार की ओर से सभी अध्यादेशों की वापसी तथा अभियोगों की समाप्ति, हिंसा के दोषी राजनैतिक कैदियों को छोड़कर अन्य सभी राजनैतिक कैदियों की रिहाई आदि बातें मान ली गई। तो इस तरीके से राजनीतिक कैदियों की जो रिहाई थी वो और कुछ हिंसा हिंसा के दोषी राजनीतिक कैदियों को छोड़कर, जो मतलब हिंसा किए थे उनको छोड़कर, जो राजनीतिक बात करते थे, हिंसा की बात नहीं करते थे, अपना हक, हक की बात करते थे, अधिकार की बात करते थे, तो उनको जो है उन, उन्होंने छोड़ दिया। बाकी जो दोषी थे उनको वो रखा हुआ था। तो इस पे जो है समझौता हुआ, ये उसका मुख्य उद्देश्य था। आगे क्या होता है दोस्तों, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ। जी हाँ दोस्तों, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में क्या होता है बात करते हैं। गांधी जी द्वारा लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के सदस्य के रूप में भाग लिया, लेकिन सांप्रदायिक समस्या के विवाद के कारण असफल रहा तथा सरकार द्वारा दमनकारी नीतियों को फिर से लागू करने के कारण जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः शुरुआत कर दिया गया। तो गांधी इरविन समझौता हो गया, तो इस समझौते से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया गया। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि आप द्वितीय गोल मेज में आप देख ही रहे हैं कि इस तरीके से जो इनका सांप्रदायिक समस्या में विवाद के कारण असफल रहा तथा सरकार द्वारा दमनकारी नीतियों को फिर से लागू, दमनकारी नीतियां फिर से वो क्रूरता दिखाने लगे, लागू करने के कारण फिर से गांधी जी को मजबूर होके, वो कहने का मतलब आपकी बात मनवाने के लिए एक बार रुक जाते थे, बाद में वो फिर से अपने रवैये पे आ जाते थे। तो गांधी जी भी कम नहीं थे, बोले तुम टाल टाल तो मैं पात पात, चलो हम देखते हैं कितनी देर तक या कितने दिन तक तुम हमारे साथ चलते हो। तो वो सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः शुरुआत कर दी। दोस्तों गांधी जी लॉयर थे, गांधी जी वकील थे, वो कानून को जानते थे, तो इस तरीके से अंग्रेज को उनकी बातों पर झुकना पड़ता था। वो अफ्रीका में ही झंडा गाड़ चुके थे, इंग्लैंड में वो जिस तरीके से लोगों के सामने बात करते थे, इंग्लिश उनकी काफ़ी अच्छी थी, तो इस तरीके से उनको समझना, अंग्रेज़ों को समझना, उनके वो बहुत अच्छे से समझ लेते थे, या कहें उनकी नीतियों को वो बहुत अच्छे से गौर से समझ जाते थे, ये इनका अगला चाल क्या है। तो इस तरीके से एक जो कहें जो शतरंज की चाल होती है, उस चाल को कहीं ना कहीं गांधी जी भी अंग्रेज़ों की समझ रहे थे कि ये हमारे साथ कैसे कैसे चल रहे हैं। बस अंतर ये था दोस्तों कि गांधी जी के ब्लड में कहें वो जो है नौजवान वाला खून, ऐसा नहीं जैसे काफ़ी बूढ़े हो गए थे, ऐसा नहीं कि खून ही नहीं था, लेकिन उनके बॉडी में उबलता हुआ खून नहीं था जैसे भगत सिंह के अंदर था, चंद्रशेखर के आज़ाद से राजगुरु के था। तो अगर ऐसा कुछ होता गांधी, तो गांधी जी भी शायद है कि क्रांतिकारी हो जाते। ये शांतिप्रिय जो अहिंसावादी बने, ये कहीं ना कहीं लाठी के सहारा, हमको नहीं लगता कि लाठी के सहारा लेते, वो भी कहीं ना कहीं एक एक बार इस बात के लिए सोचा जाता है, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस भी उनके साथ जो है इस बात को डील रख चुके थे। गांधी जी महात्मा आप अगर ऐसे करेंगे तो अंग्रेज मानने वाले नहीं है। इसी बात को तो वो गांधी जी इनकार कर दिए कि नहीं, हमें ऐसे ही चलना है, थोड़ा समय ज़रूर लगेगा लेकिन हम विजित ज़रूर होंगे, हम आज़ादी ज़रूर पाएंगे। तो इस बात को न मानने या इस बात सुभाष चंद्र की इस बात को गांधी जी ने नकारा, तो उन्होंने गांधी जी का साथ छोड़ के वो अदर कंट्री या कहें जापान चले गए। वहाँ पर उन्होंने अपनी जो है अलग से एक फ़ौज बनाई, फिर वहाँ देश से आज़ादी के लिए वहाँ से लोगों को लेके चले। फिर आता है दोस्तों उन्नीस सौ बत्तीस, यरवदा जेल में अस्पृश्यों के लिए अलग चुनावी क्षेत्र के विरोध में उपवास। यरवदा पैक्ट को ब्रिटिश अनुमोदन द्वारा गुरुदेव की उपस्थिति में उपवास तोड़ा। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर आए तो यर, जो यरवदा पैक्ट जो जेल में अस्पृश्यों के या कहें कि वहाँ पे लोगों को जबरी बंद किया गया था, तो उन्होंने उनको छुड़ाने के लिए एक उपवास रखा था। तो उस बात को मनाने के लिए अंग्रेज़ों ने रविन्द्रनाथ टैगोर से अनुमोदन किया कि आप जो है गांधी जी को बताइए, क्योंकि कहीं ना कहीं रविन्द्रनाथ टैगोर की बातें जो है गांधी जी मानते थे, ऐसा नहीं था, वो बहुत सम्मान करते थे रविन्द्रनाथ टैगोर का। तो उन्होंने उनका उपवास तोड़ा, तो कहने के बाद तोड़वाया। या फिर होता क्या है, फिर आगे बात करें तो उन्नीस सौ तैंतीस में साप्ताहिक पत्र हरिजन आरंभ किया गया। ये दोस्तों most important most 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 important question है, ये हरिजन की स्थापना कब हुई, ठीक है दोस्तों। फिर आगे देखते हैं कि साबरमती तट तट पर बने सत्याग्रह आश्रम का नाम बदलकर हरिजन आश्रम कर दिया गया। उसे हमेशा के लिए छोड़कर देशव्यापी अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन छेड़ा। दोस्तों यहीं से एक देश में भ्रमण करने की जो यात्रा थी वो गांधी जी की शुरुआत हो गई। अब गांधी जी अपना आश्रम छोड़ के वो देश के जो है तरह तरह या देश के तमाम लोगों से मिलने लगे और जगह जगह जाने लगे, अपनी बात को कहने लगे, लोगों तक पहुंचाने लगे कि हमें आज़ादी के लिए एकजुट होना पड़ेगा, नहीं तो हम हमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो इस तरीके से वो अस्पृश्यता का विरोध के आंदोलन तो वो जो है निकल चुके देश के, कहने का मतलब अपने देश के हर कोने कोने के लिए। आगे बात करें दोस्तों हम उन्नीस सौ चौंतीस उन्नीस सौ चौंतीस में अखिल भारतीय ग्रामोद्योग संघ की स्थापना। उन्नीस सौ छत्तीस में वर्धा के निकट गांव का चयन जो बाद में सेवाग्राम आश्रम बना। उन्नीस सौ सैंतीस अस्पृश्यता निवारण अभियान के दौरान दक्षिण भारत की यात्रा की। उनको लगा कि हमें एकजुट होना है तो हमें दक्षिण भारत में भी जाना पड़ेगा। अभी तक ये बातें दिल्ली, कानपुर, नागपुर या महाराष्ट्र या मुंबई, लखनऊ, फिर इधर आपके जो है पंजाब, इतने कौम में ये बातें चलती थी। दक्षिण भारत में ऐसा कोई नहीं था कि हम चेन्नई जाएं, हम मद्रास जाएं, हम जो है रामेश्वरम जाएं, वहाँ के लोगों को एक साथ जोड़ें, फिर अपने देश को आज़ादी के लिए डिमांड करें। तो इस तरीके का जो है एक कॉम नहीं था, एक क्लू नहीं था, ऐसा कम्युनिकेशन नहीं था, ऐसा कम्युनिकेशन नहीं था कि हम फ़ोन से बात कर लें या हम डायरेक्ट वीडियो कॉलिंग कर लें। उस समय केवल जाके लोगों तक मिलना और पत्राचार था जो कि अंग्रेज़ों के हाथ में वो भी था, तो वो पत्र को ही बीच में दिखवा के फड़वा देते थे, नहीं पहुंचाते थे या संदेशा गलत देते थे। अब कहने का मतलब टाइम बहुत लगता था, तो बहुत सब बहुत सारा प्रॉब्लम था। तो उन्होंने एक यही सबसे अच्छा सलूशन निकाला कि हम लोगों तक जाएंगे और लोगों से मिलेंगे। वो उस उम्र में जो है लोगों तक निकलने के लिए चल रहे। हुआ क्या, उन्नीस सौ अड़तीस में बादशाह खान के साथ एन डब्ल्यू एफ पी का दौरा। जी हाँ दोस्तों, एन डब्ल्यू एफ पी का दौरा। फिर उन्नीस सौ चालीस व्यक्तिगत सत्ता सत्याग्रह की घोषणा। विनोबा भावे भावों भावे को उन्होंने पहला व्यक्तिगत व्यक्तिगत सत्याग्रही चुना। आगे क्या होता है दोस्तों, उन्नीस सौ बयालीस उन्नीस सौ बयालीस हरिजन पत्रिका पंद्रह हरिजन पत्रिका का पंद्रह महीने बाद पुनः प्रकाशन किया गया। क्रिप्स मिशन की असफल असफलता। जी हाँ दोस्तों, एक क्रिप्स मिशन चलाया गया था जिसकी असफलता हुई। अब उसकी असफलता के कारण गांधी जी ने कहा कि अब हमें लास्ट लास्ट कहने का मतलब लास्ट मूवमेंट हमें स्टार्ट करना है। वो लास्ट मूवमेंट क्या था भारत के लिए, वो कहें सबसे ज़्यादा गांधी जी का चलाया गया सबसे बेस्ट आंदोलन था, वो था भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट। सीधे सीधे आप यहाँ को छोड़ो, अंग्रेजों से एक ही अभी तक जो अपनी बात को सीधे तौर पे नहीं मनवाते थे, अब उन्होंने कहा अब मेरा देश ही छोड़ो। तो आरंभ उसका दोस्तों कब हुआ, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। जो अच्छे काम हुए इतिहास में या आंदोलनकारियों में, स्वतंत्रता सेनानियों में, वो ज़्यादातर अधिकतर कार्य जो है अगस्त में हुए हैं और मार्च में हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, अगस्त और मार्च में ऐसे ऐसे आंदोलन हुए, ऐसे ऐसे कार्य हुए जो याद करने योग्य है। और अधिकतर जो है मार्च में हमारे नौजवानों को जो है फांसी भी दी गई है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें तो भारत छोड़ो आंदोलन की, तो उसका विवरण देखते हैं। भारत छोड़ो को जल्दी आज़ादी दिलाने के लिए महात्मा जी द्वारा अंग्रेजी शासन के विरुद्ध एक बड़ा फैसला था। अब गांधी जी कहीं ना कहीं अपनी बात पे आ गए जो अभी तक नहीं चाहते थे। उन्होंने मूल मंत्र दे दिया, करो या मरो, do or die. यही हमारा अंतिम प्रयास है। अगर हम इसमें असफल हुए तो अंग्रेजी सेना को हमें उखाड़ फेंकना हमारे लिए बहुत ही टफ हो जाएगा। परिणाम क्या हुआ, यह आंदोलन भारत को स्वतंत्र भले न करवा पाया हो, लेकिन इसका दूरगामी सुखदाई रहा। इसके लिए भारत की स्वाधीनता के लिए किया जाने वाला अंतिम महाप्रयास कहा जाता है। ये अंतिम महाप्रयास था जो भारत की स्वतंत्रता के लिए गांधी जी द्वारा चलाया गया सबसे बढ़िया, सबसे बेस्ट, सबसे अच्छा मूवमेंट माना जाता है भारत छोड़ो आंदोलन। उसमें उनका ये नारा था, करो या मरो। पूरी तरीके से जनता उनका साथ देने लगी कि गांधी जी अब असली बात करें। उसमें जो है नरम दल, दर, गरम दल, सारे नेताओं की या फिर कहें सारे क्रांतिकारियों की बात गांधी जी ने कह दी। अभी तक जो बचा के चलते थे, अहिंसा नॉन वायलेंस की बात करते थे, उसको उन्होंने इग्नोर किया और वो भारत छोड़ो आंदोलन की मुहिम चला दी। होता है क्या दोस्तों, उन्नीस सौ चौवालीस बाईस फरवरी को आगा खां महल में कस्तूरबा गांधी का बासठ वर्ष के विवाहित जीवन के पश्चात, जी हाँ दोस्तों, बासठ वर्ष तक वो दोनों एक साथ रहे और उनका जो अपना व्यक्तिगत जो है वर्ष था, व्यक्तिगत लाइफ थी, चौहत्तर वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। कहाँ? आगा खां महल में। जी हाँ दोस्तों, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बाईस फरवरी उन्नीस सौ चौवालीस को कस्तूरबा गांधी का निधन हो गया, जो कि उनकी पत्नी थी। तो कहने का मतलब उनकी चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ, उससे गांधी जी पे थोड़ा गहरा आघात आघात हुआ। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी उनके साथ एक जो है आग में घी डालने का काम करते थे। कहें तो उनको ऑलवेज सहारा देने सहारा देती थी कि गांधी जी हम आपके साथ हैं। दांडी यात्रा से लेके हर यात्रा, हर मोमेंट में वो साथ दी। आगे क्या हुआ दोस्तों, उन्नीस सौ छियालीस ब्रिटिश कैबिनेट मिशन से भेंट, पूर्वी बंगाल के उनचास गांवों की शांति यात्रा, जहां सांप्रदायिक दंगों की आग भड़की हुई थी, वहां पे गांधी जी गए तो लोग जो है शांत हुए। ठीक, तो उसके बाद गांधी जी को वैसे भी लोग बहुत चाहते थे, वहाँ की जनता या कहें पूरे देश की जनता जो है, तो उनको पता था अगर गांधी जी आएंगे तो वो बात को ज़्यादा मानेंगे। आती है बात सन उन्नीस सौ सैंतालीस की सांप्रदायिक शांति के लिए बिहार यात्रा की। जी हाँ दोस्तों, बिहार देश में सांप्रदायिक शांति की, क्योंकि बिहार में किसानों के विरुद्ध चंपारण में जो उन्होंने कर लगाया था, उससे एक आग वहाँ पे तभी से भड़की हुई थी। तो सांप्रदायिक शांति के लिए उन्होंने बिहार की भी यात्रा की। तो कहने का मतलब वो देश के हर कोने में अब निकल चुके हैं। इधर बस पूर्वी बंगाल गए, जहाँ पे लोग जो है ज़्यादा अशांतिप्रिय थे या फिर कहें कि सांप्रदायिक दंगों में या सांप्रदायिक हिस्सा भड़काए हुए थे। फिर बिहार गए वो। नई दिल्ली में लॉर्ड माउंटबेटन, जी हाँ दोस्तों, लॉर्ड माउंटबेटन तथा जिन्ना से जिन्ना से यहाँ पूरा हम दिखाते हैं आपको, ये आप देख रहे होंगे, जिन्ना से भेंट की। उसके बाद क्या हुआ, देश विभाजन का विरोध, उन्होंने देश विभाजन का विरोध किया। यहीं से कहीं ना कहीं जिन्ना के दिमाग में लॉर्ड माउंटबेटन को लेके एक बात छिड़ गई थी और वो जो है जिन्ना अपने देश बोले तो पाकिस्तान की मांग करने लगा था कि हमें एक देश अलग बना दो, हम जो है उसको अपने अप, उस, उस देश को हम अपने ढंग से चलाएंगे या हमें एक भारत से अलग कौम बना दो। क्योंकि बात हो गई थी नेहरू और जिन्ना की कि प्रधानमंत्री बनेगा कौन। जिन्ना चाहता था मैं बनूं और नेहरू चाहते थे कि मैं बनूं। तो यही दो बात आज तक, ये दो लोगों का अपना अपना मत आज दो देश बना दिया, एक भारत एक पाकिस्तान। तो कहने का मतलब जो होता है अच्छे के लिए होता है, चलो जो हुआ ठीक है। आगे बात करते हैं, देश के स्वाधीनता दिवस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कलकत्ता में दंगों या दंगे शांत करने के लिए उपवास तथा प्रार्थना की। तो गांधी जी लोगों से खुद को उपवास करते थे और लोगों को एक नसीहत देते थे, अपनी अपने को खुद में जो है या कहें अपने को तप में डाल के लोगों से प्रार्थना करते थे, लोगों से गुहार लगाते थे, लोगों से आग्रह करते थे कि आप जो है ऐसा ना करें, सांप्रदायिक दंगे ना करें। क्यों क्यों क्योंकि इससे जो है सलूशन निकलने वाला नहीं था। लेकिन जो युवा वर्ग था, जो युवा वर्ग था वो वो यही चाहता था हम उखाड़ फेंक दें अंग्रेज़ों को। होता है क्या दोस्तों, गांधी जी दो लोगों से हमेशा परेशान रहते थे। वो कौन है? मोहम्मद अली जिन्ना, जो भारत से या कहें कि भारत का भारत के दो टुकड़े करना चाहता था, और अपने बेटे हरीलाल। जी हाँ दोस्तों, बेटे हरीलाल, वो कहने का मतलब वो सांप्रदायिक दंगों में लोगों को भड़काने का काम करते थे। तो कहने का मतलब बेटा ही उग्रवादी निकलने लगा था। तो इस तरीके से गांधी जी दो लोगों से परेशान थे, मोहम्मद अली जिन्ना या कहें मोहम्मद अली, जिन्हें असहयोग आंदोलन में सबसे पहले गिरफ्तार किया गया। आगे तेज बहादुर सप्रू और एम आर जफर की सहायता से गांधी इरविन समझौता को या गांधी इरविन समझौता ही पाया था हो पाया था। जी हाँ दोस्तों, तो कहने का मतलब गुरु या कहें तेज बहादुर सप्रू और M R Zafar, M R Zafar, जी हाँ दोस्तों, एम आर जफर के की सहायता से गांधी इरविन समझौता हो पाया था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय गांधी सहित अन्य नेताओं की गिरफ्तारी या को गिरफ्तार करने की योजना को ब्रिटिश सरकार ने ऑपरेशन जीरो हावर के नाम से बताया। अब देखो यहाँ पे ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है कि ऑपरेशन जीरो हावर क्या है। उसमें भारत छोड़ो आंदोलन के समय गांधी जी समेत, जब भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी जी ने जो है आंदोलन चलाया तो गांधी जी समेत जो अन्य नेता इसके साथ दे रहे थे, अंग्रेजों ने कहा इनको गिरफ्तार करो और इनको जो है सीधे सीधे जेल में डालो। उसको उन्होंने ऑपरेशन जीरो हावर के नाम से दिया। गांधी जी की आत्मकथा my experience with truth में गांधी जी ने खुद लिखा, ये गुजराती भाषा में है, उसमें इन्होंने इस बात को बताया या उन्होंने अपनी इस पुस्तक को गुजराती भाषा में लिखा हुआ है। आगे क्या होता है दोस्तों, गोलमेज सम्मेलन, राउंड टेबल समिति, उसमें क्या होता है, साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर विचार विमर्श के लिए बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस को लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ। प्रथम गोल मेज सम्मेलन बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस को लंदन में हुआ। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आगे हुआ क्या, जिससे नवासी सदस्यों ने भाग लिया, किंतु कांग्रेस ने नहीं भाग लिया था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने नहीं भाग लिया था, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन चौरासी दिन एवं तृतीय गोलमेज सम्मेलन सैंतीस दिन तक चला। तो ये गोलमेज सम्मेलन जो था भारत के और अंग्रेजों के साथ मिलके एक संवाद यात्रा कहें, कैबिनेट में जैसे हम लोग के यहाँ जो है वाद विवाद होता है, ऐसे ही लंदन में होता था। तो उसे गोलमेज सम्मेलन, राउंड टेबल वन समिति, राउंड टेबल टू समिति, सेकेंड राउंड, तो इस तरीके से उसका जो है तीन सम्मेलन हुआ था। एक ही व्यक्ति थे जिन्होंने तीनों सम्मेलन में भाग लिया था भारत के, वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ही भारत के एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। जी हाँ दोस्तों, वो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। आइए दोस्तों, मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, जी हाँ दोस्तों, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ही जब गांधी जी ने भाग लिया तो वो ऐसे ही धोती में चले गए। जी हाँ दोस्तों, धोती कुर्ता पहनते थे, ऐसे ही धोती कुर्ता पहन के वो इंग्लैंड चले गए। और वहाँ पहुँचते ही चर्चिल, जस्टिन चर्चिल, जी हाँ दोस्तों, वो जो है इनको देखा तो वो सीधे सीधे इनको जो है क्या नाम दिया, गांधी जी को कहा अर्धनग्न फकीर। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने गांधी जी को अर्धनग्न फकीर कहा। तो इस तरीके से ये चर्चिल गांधी जी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा, तो पूछते हैं तो चर्चिल ने कहा कहा ठीक तो कहा था। कुछ समय बाद ही गांधी जी ने दलितों को संविधान में दिए गए दिए जाने वाले कोटे का विरोध किया तथा फ्रंक ने गांधी को देशद्रोही कहा। जब ये बात कही तो फ्रंक समय जो है अंग्रेज ऑफिसर था, उसने गांधी जी को देशद्रोही कहा। क्यों? क्योंकि क्योंकि वो कह रहा था कि दलितों को जो है आरक्षण दिया जाए ताकि ये आगे आए। गांधी जी पहले से दलितों के लिए हरिजन शब्द का इस्तेमाल कर दिए थे, बोले थे हरिजन ये भगवान के जन होते हैं, इनसे आप भेदभाव ना करो। तो कोटा, जो कोटे की बात थी, आरक्षण देने की बात थी संविधान में, तो उससे उनको लगा कि इनकी अवहेलना होगी, इनको आरक्षण दे के आगे बढ़ाया जाएगा तो इनको ऑलवेज हीन भावना से देखा जाएगा। और आज तक शायद वो संविधान में एक छोटा सा कोटे वाला शब्द या आरक्षण वाला शब्द आज तक वही जो है संदेश भेज भी रहा है, दे भी रहा है लोगों को। गवर्नमेंट बात करती है कि हम आरक्षण, हम भेदभाव ना करें, और आरक्षण दे के खुद भेदभाव का एक प्लेटफॉर्म बना दी है। तो ये ये एक राजनीति का जो मुखौटा है, ये राजनीति का जो मुखौटा नेता लोग पहने हुए हैं, इसमें बस जनता पिसती है और वो खुद अपना जो है उल्लू सीधा करते हैं। तो हम जनता बस बात को समझ नहीं पाते, लेकिन काम तो किसी और का होता है। आइए मैं आगे लेके चलता हूँ आपको। गांधी जी पहले राष्ट्रीय कांग्रेसी थे जिन्होंने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में उन्नीस सौ इकतीस में भाग लिया, पर उन्नीस सौ इक्कीस में कांग्रेस पार्टी अपनाई। तो उन्नीस सौ इक्कीस में उन्होंने पार्टी के अध्यक्ष या कहें सदस्यता ग्रहण की थी। और उन्नीस सौ जो है उन्नीस सौ इकतीस में उन्नीस सौ इकतीस में वो जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के लिए कांग्रेस की तरफ से इंग्लैंड जाके भाग लिए। दोस्तों आइए एकदम लास्ट पेज पे आपके लेके आपको लेके चलते हैं, होता क्या है, आज़ादी कैसे मिली उसकी बात करते हैं। जीवन का अंतिम उपवास तेरह जनवरी से पाँच दिनों, जी हाँ दोस्तों, तेरह जनवरी से पाँच दिनों तक दिल्ली के बिरला हाउस में देश में फैली सांप्रदायिक हिंसा का विरोध करने। जी हाँ दोस्तों, उसमें सांप्रदायिक हिंसा क्या थी कि भारत पाकिस्तान की मांग होने लगी थी और इसमें लोग जो है इस इसमें दंगे होने लगे थे, या कहें ये पूरी तरीके से हिंदू मुस्लिम में दंगे होने लगे थे। जिन्ना के साथ मुस्लिम देते थे, नेहरू का साथ हम हिंदू लोग देते थे। तो कहने का मतलब इस तरीके से एक सांप्रदायिक हिंसा होने लगी थी। बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को बिरला हाउस में प्रार्थना में विस्फोट। जी हाँ दोस्तों, बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को बिरला हाउस में प्रार्थना में विरोध, और इस चीज़ में गांधी जी शांत मौन बैठते थे, वो कुछ नहीं कर रहे थे। तो इस तरीके से जनता जो है भारत की वो गांधी जी के ऊपर खफा होने लगी कि ये क्यों ऐसा कर नहीं रहे, उपवास पे बैठ गए, जब बोलना चाहिए तो वो जो है मौन व्रत पे हो गए और उपवास पे। तो गांधी जी को जो है इस समय आगे आना चाहिए था, बोलना चाहिए था, लोगों तक अपनी बात को रखना चाहिए था, तो उन्होंने शांत मौन बनाया। तो इस बात से नाथूराम गोडसे गुस्सा हुए और कुछ राजनीतिक या फिर क्रांतिकारी लोग जो थे वो गांधी जी के इस रवैये से गुस्सा हुए। तीस जनवरी को गांधीराम गोडसे द्वारा शाम की प्रार्थना के लिए जाते समय बिरला हाउस दिल्ली में गांधी जी को गोली मार के हत्या कर दी गई। तो वो गांधी नाथूराम गोडसे नाखुश था गांधी जी से, उन्होंने सीधे सीधे जब प्रार्थना में जा रहे थे तो उतनी सिक्योरिटी नहीं थी, ऐसे ही जा रहे थे, तो वो सीधे सीधे बंदूक से मार दिया। और जो बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को बिरला हाउस में प्रार्थना विस्फोट हुआ था वो कहीं ना कहीं गांधी जी पे ही विस्फोट किया गया था, लेकिन उसमें वो बच गए थे। तो ये सीधा रास्ता न सही तो हम एक दूसरे रास्ते पे, या कहें नाथूराम गोडसे ने दूसरा रास्ता अपनाया और गांधी जी को तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को गोली मार दी। आगे होता है क्या दोस्तों, गांधी जी की मृत्यु पर उन्हें कंधा देने वाला मुस्लिम अबुल कलाम आज़ाद जो भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने। जी हाँ दोस्तों, नाम आपको पता ही होगा, बस आप इस नाम से जानते हैं, लेकिन ये उन्होंने गांधी जी को, वो पहले मुस्लिम ऐसे मुस्लिम थे जिन्होंने गांधी जी को कंधा दिया था। शहीद दिवस तीस जनवरी को गांधी जी की पुण्यतिथि पर मनाया जाता था। जिस दिन गांधी जी को गोली लगी उसी दिन को हमने अपने जो है शहीद दिवस के रूप में मनाया। आगे क्या होता है दोस्तों, गांधी जी की समाधि यमुना नदी के किनारे। अब गांधी जी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गांधी जी की जो है समाधि स्थल कहाँ है? तो वो राजघाट, दिल्ली, नई दिल्ली, जमुना नदी के किनारे नई दिल्ली राजघाट, जी हाँ दोस्तों, नामक स्थान पर स्थित है, जिसका चबूतरा काले संगमरमर का है। जी हाँ दोस्तों, इसका चबूतरा काले संगमरमर का है। आगे दोस्तों अगर बात करें तो गांधी गांधी जी का गांधी जी का जन्म दो अक्टूबर को गांधी जयंती के रूप में मनाया जाता है, परंतु पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा के रूप में मनाया जाता है, non violence day in international way कहने तो इंटरनेशनल लेवल पे नॉन वायलेंस डे के रूप में मनाया जाता है। गांधी जी को महात्मा तथा बापू के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो महात्मा शब्द इनको जो है दोस्तों गांधी जी को महात्मा जो है कहने वाले आपको मैं पहले बता चुका हूँ रविन्द्रनाथ टैगोर थे। और बापू लोग यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि गांधी जी महात्मा और बापू के नाम से जानते हैं। महात्मा शब्द संस्कृत भाषा का है। जी हाँ दोस्तों, बापू शब्द गुजराती भाषा का है। लोग प्यार से उनको जो है बापू कहते थे, गुजरात के लोग, वहीं से वो जो है फेमस हुए और पूरे देश में बापू कहे जाने लगे। महात्मा जब ये चंपारण गए थे तो सूट बूट अपना उतार के धोती कुर्ता पहन लिए थे, तो वहाँ से रविन्द्रनाथ टैगोर जब उन कोलकाता से मिलने गए तो उन्होंने देखा गांधी जी में इतना परिवर्तन, तो वहाँ से उन्होंने उनको महात्मा कहा, तब से उनका नाम महात्मा। तो ये महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी। सुभाष चंद्र बोस ने उनको जो है राष्ट्रपिता कहा। अब ये छह जुलाई, जी हाँ दोस्तों, छह जुलाई को उन्होंने रंगून, जो कि बर्मा की राजधानी या आज कहें कि म्यांमार है, उसकी राजधानी उन्नीस सौ चौवालीस में वहाँ से फ़ोन करके गांधी जी से बात की और उसी वक्त उनको राष्ट्रपिता के रूप में कहा, क्योंकि अंततः जो है जो भारत छोड़ो आंदोलन की मुहिम चला दी गांधी जी ने, ये जो है आपके या आप कहें सुभाष चंद्र बोस के दिल की बात कर दी। तो उन्होंने इस बात से खुश होके, या उनको मानते भी थे, बड़ा सम्मान करते थे गांधी जी का सुभाष चंद्र बोस, तो उनको राष्ट्रपिता कहा। ये पंसारी जात के थे। आगे क्या, गांधी जी जब इंग्लैंड गए तो उस जहाज़ का नाम, जिस जिस जहाज़ से गए थे उस जहाज़ का नाम था एम एस राजपूताना, जिससे वह इंग्लैंड गए थे। जी हाँ दोस्तों, गांधी जी जब इंग्लैंड गए तो उस जहाज़ या जिस इंग्लैंड जिस जहाज़ से गए उसका नाम था एम एस राजपूताना, जिससे वह इंग्लैंड गए थे। तो इंग्लैंड जाने वाली उनकी जहाज़ का नाम एस एम एस राजपूताना था। तो दोस्तों ये पूरा जो है वीडियो गांधी जी को समर्पित था, उनके द्वारा चलाए गए जो है जो मूवमेंट थे और जो उनके द्वारा किए गए अथक प्रयास देश की आज़ादी के लिए, वो मैं लगभग उनकी सारी बातों को मैं इस वीडियो में रखा। और जो है उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अभी तक अगर नहीं किए हुए किए हुए हुए हैं तो। अगर और अच्छा लगा हो तो आप दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और उसके बाद दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने दिमाग में, इसको चाहे वीडियो को आप स्टेप टू स्टेप लिख लीजिए या बार बार सुन लीजिए, क्योंकि इससे जो है क्वेश्चन आपका लगभग कई एग्ज़ाम में आता है। इससे जितना मैं बताया, आप पार्ट वन पार्ट टू अगर देख लेंगे तो आप मान के चलिए आप कम से कम पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन स्वतंत्रता सेनानी कहें तो मॉडर्न मॉडर्न हिस्ट्री से आपके लगभग सारे क्वेश्चन इस वीडियो इस दोनों video part one part two के बन जाएंगे। जो है आपसे कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा, लगभग आप सारे क्वेश्चन कर जाएंगे। और मैं कुछ ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो बनाता रहूँगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ <clears throat> कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, thank you.